तो कैसे हैं आप सभी लोग सौगत है आप सभी का मेरे यूटूब चेरिन इसे साथी ब्लॉगर में तो आज बनाने वाली हो पकोड़ा कड़ी और अगर आपको प्रेंट्स प्संद आए तो प्लीज लाइक और सेर कर दीजिएगा ठीक है तो चले बनाना सुरू कर तो कड़ी प्साटा हुआ था क्याओ प्साला प्साथ रचाए और यहां पर दालेंगे नमक के लिए नमक के दालने के बाद पाने के गोल तैयार कर लेंगे तो जैसे बहुत लोग की जो पकोड़ा है वह फूलती नहीं तो इसके लिए आप मतलब क्या करेंगे जब यह बेसन हमार तो फेटने के बाद इसमें एक सी दो चुटकी डाल देंगे मीठा सोडा तो अभी मैं आपको डाल के दिखाऊंगी तो ये देखे बेसन हमारा अच्छे से फेट लिया है हमने और आप हम डाल देंगे यहां पर एक से दो चुटकी बस बहुत ज़रा सा मीठा सोडा जो खाणे वाला होता है वो डाल लेंगे और इसक को डालने के बाद में बेसन को जड़ा फीडना नहीं है बस दो से तीन पार ऐसे हांच से घुमा देना है और यह देखे बेसन हमारा फिट के तयार हो चुका है अब हम इसकी बना लेंगे पकोडियां तो यह दिखे तेल में आप देख सकते हैं कि इसे डालने हैं पकोड़ी डालने पर यह पकोड़ियां उपर उठके आ रही है तो इसका मतलब जो है यह हमारी पकोड़ी अच्छे से फूल रही है तो इसी तरीकी से हम सारे पकोड़ी बना के त्यार कर लेंगे और पकोड़े बनाने के बाद जो यह एक्स्ट्रा तेल कड़ए में मतलब है क्योंकि इतना तेल तो कड़ए में पड़ेगा नहीं तो जो एक्स्ट्रा तेल है वो निकाल लेंगे अलग बर्दन में तो तेल निकालने के बाद ये देखें मैंने निकालें मसाले में लिया है एक चमच हल्दी पौडर आधा चमच मिर्च का पौडर और एक से देड़ चमच ये धनिया पौडर धनिया थोड़ी से ज्यादा ही डालेंगे और अब जो ये पकोड़े बनाए थे जिस बेसन से उसी में से थोड़ा सा बेसन में बचा लिया है और ये चांच डाल देंगे बेसन में आप चांच या धही कुछ भी डालें तो उसको चांच जरूर लें एक बार क्योंकि चानने से जो इसमें गुठलिया जैसी होती है न त चाहते हैं तो आप मिक्सर जाड में डालके एक बर घुमा दीजिए तो इसमें जो गुठलिया जिसी है वह खत्म हो जाएंगी उससी क्या होगा कि जो हमारी कड़ी अच्छी से मतलब एक दम से बनेगी देखने में बराबर और बिल्कुल भी जो हमारा दही है फटेगा नह में पानी से घुल के डालती हूं इस तरीक ज़ाने से मारे मसाले जलते नहीं है तो यह मसाला मुटलें अप्छी से मुटलेंगे मैं अच्छा से भुन जाएगा तो हम इसमें जो बेसन और धही वाला गणार है जो जो गोल बना की रखाय को दाल लेंगे तो कड़ी की जो ग्रेवी होती वो अपने आप हिसाब से बना सकते हैं आप जैसी खाना पसंद करें ज्यादा या कम तो मैं यहाँ पर चाल लोगों के हिसाब से बना रही हूं जो यह ग्रेवी है हमारी अच्छे से इसमें जब उबाल आने लगेगा तीन चार उबाल आ जाएंगे तो इसमें पकोड़े बना के रखें वो डाल देंगे नमक हम इसमें यहाँ पर थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि पकोड़ में भी नमक है और जो बेसन बचाया था ना उसमें भी नमक था तो नमक थोड़ा सा ही डालेंगे तो इसमें थे हमारे पकोड़े और जह मैं थोड़ा सा हाथों से इस तरह के से दबा दबा के डालेंगे तो ग्रेवी में जनितर दालने सी अच्छे से पूल जाएगे निहीं है इसका इसकी ग्रेवी ही बंड कले लएल जाएके मितलब राट और बंद कर देंगे गैस को पलट लेंगे दूसरे बतन में अब हम लगा लेंगे इसमें तड़का तड़का लगाने के लिए देखे में यहां पिलिया है यह एक चमच राई है सरसो मतलब और यह 10-12 करीपता है दो यह लाल वाले मिरच इसमें काट लिया है इसे बड़ा बड़ा और एक से दो कि जो उमने पकोड़े बनाया थे ना वही वाला तेल है मैंने यूज कर लिया तड़के में भी कि यह जो पकोड़ा कड़ी होती है सरसों के तेल में ज़्यादा टेश्टी लगती है और तड़का हम अपना बहुत ध्यान से डालेंगे कि जो सरसों है न वह च्टेकती है बह रख देंगे तो जो हमारा मत्या मात्या चाटके अगया आप मैं फिर यह देहें हमें तो की जड़ेंगे वह च्टे के न यह जेतैंगे तो यह कोड़ेंगे सरसों बाहर निकलके नहीं आती है एकनो अगर मोदक बंद कर देंगे भес जाया धिया हमारे आप तड़का उख आ कोड़ सेर कर लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि जो न्यूग आने वाले वीडियों वह आपको इसी तरीके से मिलती रहें